मुसलमानों के सोलह सोलह अट्ठारह अट्ठारह बच्चे हैं।
सोलह सोलह अठारह अठारह बच्चे।
हाँ।
गांव में, हमारे गांव में है बहुत सारे लोग जिनके पंद्रह पंद्रह चौदह चौदह बच्चे हैं।
में कम से कम हजार वोट बढ़ाते हैं। हर गांव में हजार दो हजार साल में वोट बढ़ते हैं।
ऐसा इसलिए करते हैं कि जितने वोट बढ़ेंगे हमारे मुल्क की जो है ताकत बढ़ेगी।
दोजख और जन्नत का क्या कॉन्सेप्ट होता है? ये बहत्तर हूरे वाला क्या बताते
तहकीक कर अगर कोई बच्चे पैदा कर रहा है तो अपनी हिम्मत की बुनियाद पे कर रहा है।
लकड़ी की आग लगभग लगभग बुझ चुकी है, लेकिन चाय से धुआं अभी उठ रहा है, आप उसको भाप कह सकते हैं। चाय पककर तैयार है और हम जो है दूरस्थ हिंदुस्तान का एक दूरस्थ गांव जो समझ लीजिए कि दिल्ली से बहुत दूर है और बॉर्डर के पास में है, ये ज़िला है Jaisalmer, इलाका है Pokhran, वही Pokhran जहां पर परमाणु विस्फोट करके हिंदुस्तान ने दुनिया में नाम बनाया। उसी Pokhran के रास्ते में हमें ये चाय मिल गई, साथ में मिले कुछ लोग, तो हमें लगा गांव कौन सा है?
गांव केलावा है।
केलावा, केलावा, केलावा गांव।
केलावा। तो हमें लगा कि इन लोगों से बात करनी चाहिए, चूँकि Pokhran की राजनीति भी बड़ी दिलचस्प है। और लोग जो है चाय लिए बैठे थे, तो हमें भी चाय ऑफर की गई। और ये इसको क्या बोल, इसको कटोरी बोलेंगे, कटोरा,
कटोरी बोलते हैं, कटोरा बोलते हैं इसको। वैसे मारवाड़ी भाषा में इसको जो है ताड़ी बोलते हैं, वैसे प्याली, प्याली कहते हैं इसको, और वैसे ताड़ी बोल देते हैं हमारी भाषा में या मारवाड़ी भाषा में।
ताड़ी। तो चाय बन गई, तो चाय हमें दी और लोगों ने कहा कि आप पीजिए तब पियेंगे, तो हमने कहा पी ली जाए, नहीं ठंडी हो जाएगी, बाकी लोगों की चाय भी।
नहीं नहीं, उसमें आप एक बात भूल गए, ये आपके दर्शकों को बताना ज़रूरी है।
हाँ।
उसमें ये है कि हमारे जो साथ में बैठने वाले जो लोग बुज़ुर्ग लोग थे, इन्होंने ये कहा कि भाई ये पहले मेहमान है, तो हमारे यहाँ की संस्कृति है कि हम जो है अपने मेहमान से पहले चाय भी नहीं पीते हैं, पानी भी नहीं पीते, इकरामन एजाज़ के तौर पर हम अपने मेहमान को पहले चाय पिलाते हैं। तो इन्होंने आपसे पहले चाय नहीं पी, पहले आपको दी, उसके बाद में खुद पिए।
अच्छा, इसमें चाय जल्दी ठंडी हो जाती है, जल्दी ख़त्म हो जाती है, है? तो जल्दी जल्दी जो है अभी ये भाई भी अपना लेके इधर ये रख लो आप, इसको रख लो दोस्त। क्या नाम है दोस्त आपका?
रईसुद्दीन।
आपका क्या नाम है सर?
मेरा नाम अब्दुल रऊफ़ है।
आ, ये जो गांव है, आप अपने थोड़ा गांव के बारे में बताइए पहले।
ये हमारा गांव केलावा है, पंचायत है, और हम अभी पंचायत के थोड़ा दूर में ही यहाँ पर बैठे हैं। ये हमारा जो है चाचा है साले मोहम्मद, इनकी ये जो है छोटे मोटे बच्चों के लिए जो है खिलौने की चीज़ें और खाने पीने का सामान मिलता है।
आपका नाम साले मोहम्मद है।
इनका नाम साले मोहम्मद है।
बड़ा दिलचस्प है ये जो सीट है, यहाँ लड़ाई भी जो है, जहाँ यहाँ के कांग्रेस प्रत्याशी हैं और राज Ashok Gehlot सरकार में मंत्री हैं साले मोहम्मद, उनकी सीट है। और लड़ाई किससे है? लड़ाई है प्रतापपुरी, जो महंत प्रतापपुरी हैं, उनसे लड़ाई है।
महंत प्रतापपुर,
तो एक तरीके से आप कहेंगे दो धर्म गुरुओं की लड़ाई है इस सीट पे, है?
दो धर्म गुरु तरातरा मठ के वो भी बड़े हैं और ये भी बड़े हैं, दोनों बड़े हैं।
तो चुनाव को तो हम समझ लेंगे आप लोगों से क्या चल रहा है चुनाव में। पिछली बार इस सीट पे यही दोनों लोग चुनाव लड़े थे और आठ सौ बहत्तर वोटों से सिर्फ जो है साले मोहम्मद चुनाव जीत पाए थे। तो बड़ा ही दिलचस्प और कांटे का मुकाबला इस बार भी है और इस बार दिल्ली की नज़र भी इस सीट पर है, क्योंकि इस सीट पर बहुत कुछ निर्भर करने वाला है। ये Jaisalmer का इलाका और यहाँ से जुड़ी इंडस्ट्रीज़, यहाँ से जुड़ा टूरिज़्म, बहुत कुछ स्टेक पे दांव लगा हुआ है फिलहाल। खैर, तो आपकी ये दुकान है, आप लोग यहाँ बैठकी लगाते हैं?
हम बैठे रहते हैं यहाँ और जो है ग्रामीण इलाके के लोग आ जाते हैं और अपनी हंसी मजाक ठट्ठा मजाक करते हैं। इनकी दुकान है ये, ये भी यहाँ बैठ जाते हैं। बड़े इज्जतदार आदमी है, चाय पानी पिलाते हैं, लोगों को इज्जत देते हैं। और आप आए तो ये इनकी तरफ से चाय बनी थी, लेकिन इन्होंने जो है जब प्याली हाथ में इनके आई तो इन्होंने ये कहा कि भाई ये हमारा मेहमान है, पहले पहले हम इनको चाय देंगे, उसके बाद में हम खुद पियेंगे। ये हमारी गंगा जमनी तहजीब की एक बहुत बड़ी मिसाल है। हम यहाँ पर जो है किसी भी तरीके का कोई भेदभाव नहीं करते हैं, ना किसी भी तरीके से जो है ये समझते हैं कि ये हिंदू है मुसलमान है, हम उसमें कोई फ़र्क नहीं करते हैं।
अच्छा, आप लोग के यहाँ तो बड़ा मिला जुला कल्चर है।
हाँ, मिला जुला एक थाली में बैठ कर के जो हमारे पुरुष थे, जिन्होंने जो है मुल्क को आज़ादी दिलाई और जिन्होंने कंधे से कंधा मिला करके और एक साथ मिल करके जिस तरीके से भारत को जो है विश्व गुरु बनाया था उस ज़माने में, तो वही चीज़ जो है हमारे भले ही राजनीतिक हिसाब से जो है आज मीडिया के ज़रिए से या फिर सोशल मीडिया के ज़माने से या फिर जो है और हर एतबार से लोग करते होंगे, लेकिन हम लोग यहाँ पर जो है एक थाली में बैठ के खाते हैं। बहुत अच्छा जो है यहाँ पर मिसाल है। मेरी बात नहीं, आप किसी भी आदमी से पूछ सकते हैं कि यहाँ पर आप
नहीं, मैं देखा है यहाँ पे जो है जो कालबेलिया नृत्य होता है तो जो मांगणयार होते हैं वो मुस्लिम होते हैं, गाते हैं भजन, और जो हिंदू होती हैं लड़कियां वो लोग डांस करते हैं, उनकी पूरी मंडली चलती है, साथ में मिलजुल के रहते हैं।
वही
आप लोग सिंधी मुसलमान कहलाते हो,
हम लोग सिंधी मुसलमान कहलाते हैं,
तो आपके जो पूर्वज थे वो सिंध से आए थे?
सिंध से आए थे। वो एक अलग तारीख है उसका जो है।
हाँ।
अब अगर मैं अगर उसकी ये तारीख अगर आपके सामने अगर बताऊंगा ना, तो हो सकता है कि आपसे जुड़े हुए कुछ कुछ दर्शक जो है ये कहेंगे हो सकता है कि ये पाकिस्तान की गारे में, तो इसलिए मैं मुनासिब नहीं समझता, क्योंकि बॉर्डर इलाका है और इस तरीके से मैं अगर पूरी खुल करके तारीफ़ करूं तो फिर जो है हो सकता है कि लोग ये कहें कि पता नहीं ये तो किस कोई कोई एजेंडे के ज़रिए से जो है इन्होंने तारीख जो है मालूमात की है। तो इस
नहीं नहीं, तो मैं, मेरी दिलचस्पी ये जानने में है कि आप लोग जो आपके पूर्वज थे वो सिंध से यहाँ आ गए।
हाँ हाँ हाँ, वो सिंध से आए थे, बस ये
ये जो राजस्थान का इलाका है Jaisalmer, इससे जो बॉर्डर सटता है वो सिंध है, सिंध प्रांत है, वहाँ पे हैदराबाद है, नीचे कराची है, पाकिस्तान में भी एक हैदराबाद है, उमर अमरकोट है जो अब उमरकोट के नाम से पाकिस्तान में जाना जाता है।
बॉर्डर वो सिंध
तो आपके जो पूर्वज आए वो वहाँ पे क्या करते थे
मजदूरी करते थे, अपना जो है काम करते थे और बच्चों को जो है पालन पोषण का इंतज़ाम करते थे। मजदूर यहाँ भी ये यहाँ खेती बाड़ी है, बकरा बकरी है, ये मुर्ग है वगैरह, ये सब जानवर मतलब खेती बाड़ी करते हैं, जानवरों की परवरिश करते हैं, उसी से कमाते हैं, उसी से अपने बच्चों का पेट पालते हैं।
और यहाँ? मैं तो आ रहा था तो यहाँ दूर दूर तक गांव नहीं है, कोई बाजार नहीं है, तो आप लोग को
गांव नहीं है यहाँ पर। आपको पूरी दुनिया के अंदर क्षेत्रफल के एतबार से Jaisalmer राजस्थान का नहीं या हिंदुस्तान की किसी भी स्टेट का नहीं, बल्कि पूरी दुनिया के अंदर Jaisalmer एक ऐसा ज़िला है जो क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, बल्कि जो है तारीख बताती है इस चीज़ को, ये बात।
तो ये जो आ, क्या कहते हैं इलाका है तो इधर तो कोई दुकान नहीं बाजार नहीं एक दुकान दुखी आप लोग दिखे तो मैं रुक गया।
देखो,
मैं ये जानना चाहता हूँ कि आप लोग को नमक तेल ये सब लाना हो कहाँ जाना पड़ता है?
नमक तेल के लिए पहली बात तो ये है कि जहाँ पर जो है पंचायत मुख्यालय है, आप जहाँ से आए यहाँ से करीब एक किलोमीटर पीछे पंचायत का मुख्यालय, वहाँ पर दुकानें लगी हुई है। ज़रूरत का सामान, मेडिकल का सामान, हर तरीके की चीज़ मिल जाती है। फिर अगर किसी को ज़्यादा कोई इमरजेंसी काम होता है तो यहाँ पर जो Pokaran सिटी है बड़ी, तो वहाँ पर जाना पड़ता है, जो करीब बारह तेरह किलोमीटर पड़ती है यहाँ से। बाकी ज़रूरत का सामान आपको हर किसी जो है होटल पर, दुकान पर, जहाँ छोटे मोटे मार्केट लगा रहता है वहाँ मिल जाता है, ऐसी बात नहीं है।
और अस्पताल के लिए कहाँ जाना पड़ता है? स्कूल के लिए बच्चों को कहाँ जाना पड़ता है?
स्कूल के लिए तो स्कूल यहाँ पास में भी स्कूल है, पीछे जहाँ पर पंचायत है, पंचायत मुख्यालय, वहाँ पर उसके पास में हाई सेकेंडरी स्कूल है, बड़ी स्कूल है, वहाँ पर भी तालीम होती है। और उसके अलावा गांव में बहुत सारी जगह पर स्कूलें हैं।
गांव है कहाँ? गांव तो दिखता ही नहीं यहाँ पे।
ये ये गांव आप आप जहाँ से पीछे पीछे आए ना, जहाँ पर आपको होटलें दिखी होगी, दुकानें दिखी पीछे, बस ये पीछे वाला ही, ज़्यादा दूर नहीं है, करीब एक किलोमीटर होगा।
हाँ। तो बहुत दूर था।
तो यहाँ पर जो है ज़रूरत का सामान आपको हर सामान मिल जाएगा।
गांव कहाँ है आपके ये बताइए।
हमारा पंचायत तो वही है जो पीछे आप देख के आए, हम हमारे घर आगे हैं।
आपके घर कहाँ है?
ये जो मकान दिख रहा है इसके पीछे है।
अच्छा बड़ी दूर दूर तो मकान होते हैं।
ये क्या है, आपको आपको लग रहा है कि ये मकान इतने दूर दूर कैसे है? ये मकान की वजह है कि जिस मिसाल के तौर पर आपका खेत है पाँच बीघे में, तो आपका मकान वहीं बनेगा, और आपके दूसरे भाई का जो है खेत पाँच बीघे में उसको हिस्सा आ गया तो उसका मकान वहाँ बनेगा। ऐसा नहीं होता है कि आपके खेत में मकान नहीं बना सकता, मेरे खेत में आप नहीं बना सकते। तो खेत के हिसाब से सब बटे हुए, जिसकी जहाँ ज़मीन हिस्से में आती उसका मकान वहीं बनता।
तो यहाँ खेत लोगों के पास ज़्यादा है?
हाँ, खेत ज़्यादा है।
कितने हैं आपके पास?
खेत करीब जो है हमारे पास में है साठ सत्तर बीघा करीब।
साठ सत्तर बीघा।
हाँ, साठ सत्तर बीघा।
मैंने सुना है यहाँ लोगों के पास पाँच पाँच सौ बीघे भी होते हैं कुछ लोगों के पास।
ऐसे लोग भी हैं हमारे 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 साथ में हो गए जिसमें जिनके पास में पाँच सौ बीघा भी है, हज़ार बीघा भी है। वो पुराने जो है पूर्वजों ने, उनके बाप दादाओं ने जो है उनके लिए बस ये ग्वार और जो है बाजरा, मूंग, तिल, जवार वगैरह, इस सब देसी गिज़ा होती है।
और क्या उगाते हैं आप लोग?
इसलिए आपको सब सब ये हट्टे कट्टे नज़र आ रहे हैं, कोई इनमें बीमार नहीं है।
और
किसी के शुगर की या कोई जो ब्लड प्रेशर की या किसी भी तो बीमारी नहीं होती यहाँ पर।
अच्छा आप लोग क्या आप लोग के यहाँ जैसे मैं मेरा एक दोस्त था इधर से तो वो हम जब वो दिल्ली में रहते थे हॉस्टल में तो हमको बोलता था कि यार तुम लोग रोज़ चावल खाते हो?
गाँव में बीमारी नहीं है।
तो मैंने कहा यार हाँ तो चावल तो खाते ही हैं। तो आप लोग क्या चावल कम खाते हैं क्या?
असल में क्या है, देखो चावल जो है ना वो या तो यूपी की तरफ या फिर बिहार की तरफ उधर स्टेटों में चावल खाया जाता है।
होता नहीं।
राजस्थान की आपको ये मालूम है कि जो राजस्थान की डिश होती है ना, वो क्या है? बाजरे की रोटी और जो है काचरे की सब्जी।
काचरे की।
हाँ, काचरा खे, खेतों में लगता है।
क्या होता है काचरा? हाँ
अभी अभी चौमासे का मौसम गया तो चौमासे के मौसम में इन्होंने सबने खूब खाया, इनकी गिजाई वही थी, मटन की जगह इन्होंने वही खाया।
हाँ हाँ।
ये देसी गिज़ा है और ये इंसान की सेहत के लिए, तंदुरुस्त की तंदुरुस्ती के लिए अच्छी चीज़ होती है, ये खाते हैं।
अच्छा, और केर सांगरी ये सब भी होती है आपके यहाँ?
ये के, केर सांगरी होती खूब है, लेकिन अभी मौसम नहीं है, अभी सर्दी ख़त्म होगी उसके बाद में फुल गर्मी आ जाएगी। जहाँ हाँ होती, बहुत होती है।
तो आप लोग क्या होती है? तो इतनी महंगी क्यों मिलती है वो?
तो हमारे यहाँ तो सस्ती मिलेगी, हमारे यहाँ तो सस्ती मिलेगी।
हाँ हाँ
पीछे ये पेड़ है, ये सब केर के पेड़ है।
हाँ।
और इधर आप जैसे जैसे बॉर्डर, केर का पेड़ है, ये सामने नजर आ रहा है ना, ये केरी का पेड़ है।
केर का पेड़ होता है। अच्छा,
और अगर आप इधर बॉर्डर की तरफ जाओगे तो आपको केर के पेड़ ही पेड़ दिखेंगे।
और सांगरी क्या होती है?
सांगरी ये जो लूंग होता है ना, लूंग का पेड़ जो बकरी को खिलाते हैं, उसको हमारे यहाँ की भाषा के एतबार उसको खेजड़ी बोलते हैं, लेकिन असल जैसे सिटी में वहाँ लूंग बोलते हैं कि भी लूंग का चारा वगैरह होता है, तो ये लूंग के पेड़ के ऊपर ही लगती है।
हाँ, तो लटकती रहती है क्या?
हाँ, ये लटकती रहती है, जैसे ये बोले के ऊपर जो उसका जो फली लटकती है, इस तरीके से ये भी लटकती रहती है।
अच्छा, और ये मुर्गी उर्गी आपने पाल रखे हैं?
ये होता है। हाँ, ये मुर्गी उर्गी ये सब हमारे चाचा की है, ये रखते हैं, ये इनकी है।
किसकी है? साले मोहम्मद जी। अच्छा, मैं आ जाता हूँ। और ये साले मोहम्मद चुनाव नहीं लड़ रहे। ये देसी मुर्गे हैं? हैं?
साहब से बात करो।
अरे मैं, अच्छा एक बात बताओ आप कि मैं कोई बहुत कठिन सवाल पूछ रहा था क्या इनसे?
नहीं, कठिन तो कुछ नहीं।
हाँ, तो बस ऐसे ही बातचीत है। तो ये जो है ये कितने रुपए किलो बिकता है?
ये काट के नहीं बेचते हैं, ये कोई अंडा फंडा बिकता है इसलिए रखते हैं।
हाँ हाँ।
सर्दी जुकाम में अंडा काम में लेते हैं, इसका अंडा नहीं, खाने के लिए नहीं।
अच्छा, बेच खाने के लिए नहीं? ये मुर्गे आप लोग खाते नहीं हो?
नहीं खाते हैं पर बेचते नहीं है वैसे अपने लिए
बेचते नहीं अपने लिए? और वैसे अगर लेना हो तो किसी को पूरा मुर्गा लेना हो तो कितने का? एक मान लीजिए कि ये जीत है, ये इनको दिल्ली जो है जाना है अभी, तो ये रास्ते के लिए अपना जो है एक मुर्गा ले लें, अपना कहीं बनवा लेंगे।
बस। हाँ हाँ समझ हाँ,
तो एक मुर्गा आप कितने में दोगे इनको?
हज़ार रुपये में देंगे
हज़ार रुपये से। और कितने किलो का होगा?
बस, एक डेढ़ किलो का।
एक डेढ़ किलो का। मजबूत मजबूत होता है?
हाँ, मजबूत तो होता है, देसी मुर्गा है,
अच्छा, इस मुर्गे और जो बाजार में मिलता है सफ़ेद वाला, उस मुर्गे में क्या अंतर होता है?
उसमें सब अंतर होता है।
क्या
वो फार्मी बोलते हैं, वो फार्मी बोलते हैं जो मशीनों से तैयार होते हैं,
है? आइए आइए, आप लोग भी आ जाइए। हाँ
वो मशीनों से तैयार होते हैं।
हाँ,
ये ऐसे बच्चा निकाल के और मुर्गी के दाना पानी खा के तैयार होता है,
दाना पानी का। अच्छा, तो इसके स्वाद और उसके स्वाद में अंतर होता है?
बहुत अंतर होता है।
अच्छा, क्या अंतर होता है?
वो दो सौ रुपये में आता है, ये हज़ार बारह सौ में आता है। ये अंतर ही है, ये अंतर है उनमें।
जी।
एक बात बताइए, जैसे आप लोग
आपके दर्शक एक और आ गए, ये भी आपका चैनल देखते रहते हैं।
हाँ, ये देखते हैं,
हाँ, ये भी आपका चैनल देखते हैं और यहाँ नहीं देखते, सीकर में बैठ के देखते हैं।
आपका क्या परिचय है?
मेरा नाम मोहम्मद हनीफ है।
अच्छा, तो आपका गेटअप थोड़ा अलग है इनसे।
ये क्या है, हमारे बड़े धर्मगुरु है, हम थोड़े छोटे हैं ऐसा, बस हम छोटे गुरु हैं, ये बड़े गुरु हैं।
अच्छा, आप भी गुरु हैं? ये बड़े गुरु हैं और इनका अलग है।
छोटे बड़े।
ये हमसे, हम, हम दोनों से बड़े हैं, ये, ये हम दोनों से बड़े हैं।
हाँ, क्या क्या है आप लोगों में, ब- क्यों बड़े छोटे हैं, थोड़ा पायदान का अंतर समझाइए।
ऐसा है कि हमने जो है इनके पास भी सीखा है, अब हम दूसरों को सिखा रहे, इसलिए हमारे ये बड़े गुरु हो गए।
क्या सिखाते हैं आप?
बस वही कुरान की तालीम सिखाते हैं, दीनी तालीम सिखाते हैं।
अच्छा, हाँ, तो क्या क्या जो है मेन बातें होती हैं उसमें?
बस वो हमारे धर्म के हिसाब से जो कुछ है वो सिखाया जाता है।
तो आप ऐसे बहुत अ, बहुत सौम्य गुरु हैं क्या, डांटते नहीं क्या लोगों को?
नहीं नहीं, डांटने की कहाँ ज़रूरत पड़ती है, सीखने सिखाने में डांटने का कोई मसला ही नहीं।
हाँ हाँ। अब ये जैसे ये क्या नाम है तुम्हारा? रईसुद्दीन। तो ये ठीक मौलवी बनेगा?
हाँ इंशाअल्लाह अच्छा ही बनेगा वो तो, मेहनत करेगा तो बनेगा ही, क्यों नहीं, बिल्कुल बनेगा, क्यों नहीं बनेगा।
हाँ। और मुफ्ती बन पाएगा कि नहीं बन पाएगा? क्या होते हैं जरा मौलवी और मुफ्ती जरा बता दीजिए।
मुफ्ती तो सबसे अहम होता है।
और आप क्या हैं?
मैं हाफिज़ कुरान हूँ,
हाफिज कुरान मुफ्ती से भी ऊपर होता है?
कुरान शरीफ की तालीम तो ऊपर ही है।
नहीं, आलिम, हाफिज और अ, मुफ्ती, ये तीन होते हैं।
तीन होते हैं, इन, इनसे ले लो आप, इस, इसके मुतालिक इनसे जानकारी ले लो।
कुरान पूरा बगैर देखे याद करने वाले को हाफिज़ कहते हैं।
ठीक है।
फिर उसको तर्जमे के साथ यानी माने और मतलब के साथ सीखने वाले को आलिम कहते हैं। और फिर उसकी तमाम बारीकियों को समझना और फिर आगे पढ़ाना, और दीनी हो या दुनियावी हो, अपनी आम ज़िंदगी का मसला हो या फिर मरने के बाद के मसाइल हो, उन सब को कुरान और हदीस से निकाल करके आम लोगों के सामने बयान करने वाले को मुफ्ती कहते हैं।
तो इसमें बड़ा कौन होता है?
मुफ्ती सबसे बड़ा होता है,
मुफ्ती बड़ा होता है। और अ, जो है जो अ, एक जो लोग फतवे जारी करते हैं वो कौन होते हैं?
वो मुफ्ती होते हैं।
मुफ्ती होते हैं।
मुफ्ती होता हूँ
तो क्या फतवे जारी करते हैं?
जिससे जैसे जिसके जिस किसी को भी दुनिया का मसला हो या हमारे दीन के मुतालिक कोई मसला पेश आ गया हो और उसे मालूम ना हो, तो वो लिखित में मुफ्ती के सामने पेश करता है कि मेरे सामने ये मसला है, इसके मुतालिक इस्लाम क्या हुक्म देता है। तो वो मुफ्ती कुरान और हदीस से उस मसले का हल निकाल करके उनके सामने पेश करता है। जिसका जो भी मसला होता है, जिसने पूछा है उसका जवाब देते हैं वो।
अच्छा, क्योंकि हमें उतनी जानकारी नहीं है। और इमाम क्या होते हैं? जैसे इमाम बुखारी, तो वो मुफ्ती से भी बड़े होते हैं?
इमाम पंच वक्ता नमाज़ पढ़ाने वाले को इमाम इमाम कहते हैं।
वो इमाम बुखारी
जो भी मस्जिद में नमाज़ पढ़ा रहा है ज़िम्मेदारी के साथ, उसको इमाम कहते हैं।
तो इमाम बड़ा हुआ कि मुफ्ती?
मुफ्ती मुफ्ती भी इमाम बन सकता है, हाफिज़ भी इमाम बन सकता है।
अच्छा,
जो जो पांच नमाज़ें हैं
हाँ,
उन पांच नमाज़ों को एक आगे पढ़ाता है, बाकी सब उसके पीछे पढ़ते हैं। तो जो नमाज़ पढ़ाने वाला है उसको इमाम कहते हैं। अब उसको वो एक कुरान, जो कुरान जिसको थोड़ा बहुत भी कुरान याद है, और उस टाइम पांच आदमी जमा हो गए हैं और चार नमाज उसके पीछे पढ़ रहे हैं, एक पढ़ा रहा है, तो पढ़ाने वाला इमाम है।
अगेंस्ट रहने वाला इमाम होता है, जो आगे रहता है ना, सबसे आगे, उसको इमाम कहते हैं। आगे वाले की बात को मानना ये जो है
जैसे आपका इमाम बुखारी मशहूर हैं और वो क्योंकि सियासी बयानात भी देते रहते हैं,
हाँ, वो कहते हैं इस पार्टी को वोट देना, इस पार्टी को वोट देना।
तो वो दिल्ली की जामा मस्जिद के इमाम हैं, वहाँ नमाज़ पढ़ाते हैं वो, और बुखारी उनका ख़ानदानी
लक़ब है।
नाम है।
आपका क्या नाम है?
मेरा नाम मोहम्मद हनीफ।
तो हनीफ जी ये बताइए, जैसे फतवे जारी किए जाते हैं तो क्या फतवे अगर आपने जारी कर दिया किसी ने तो सब मानेंगे?
फतवा कोई मानना ना मानना वो आम लोगों का काम है। मिस, मिसाल के तौर मुझे किसी के, किसी चीज़ के मुतालिक पूछना है तो मैं मुफ्ती के पास जाऊंगा तो मुफ्ती फतवा जारी करेगा। मुफ्ती अपनी तरफ से किसी भी मसले का फतवा जारी नहीं करता है, पूछने वालों का जवाब मुफ्ती देता है।
अच्छा, अपनी तरफ। ये बताइए, जैसे कई बार हम लोग देखते हैं न्यूज़ वाले में कि उसको फलाने को पकड़ लाओ, फतवा जारी कर दिया, या उसको वोट दो, वो सब क्या होता है?
देखो मेरी बात सुनो, एक बात जो है आपके चैनल से मैं ये भी बता देना चाहता हूँ कि ये जो प्रोपेगेंडा किया गया है ना मीडिया के ज़रिए से, किस बात का कि फ़लाँ मुफ्ती को बुला लो वो इस बात को लेकर के फतवा दे देगा, फ़लाँ मुफ्ती को बुला लो वो इस बात को लेकर के फतवा दे देगा। हालांकि ऐसा कोई भी मुफ्ती नहीं है जो राजनीतिक एतबार से फतवा देता हो। हमारा फतवा क्या होता है, जो हमारे मुफ्ती होते हैं बड़े, उनका फतवा एक ही होता है कि मरने के बाद में जो ज़मीन पर तुम रह करके गुनाह कर रहे हो, शराब पी रहे हो, जुआ खेल रहे हो, या अपनी जो है जॉइंट फैमिली के सिस्टम को अगर बिगाड़ रहे हो, तो फिर उसके मुतालिक हम फतवा मांगा जाता है। वो उसके मुतालिक देता है कि अगर तुम इसका अगर गलत करोगे तो इसका नुकसान गलत होगा और मरने के बाद में मालिक के यहाँ तुम्हें ये सज़ा मिलेगी। बाकी ऐसा नहीं है जो यहाँ मीडिया के ज़रिए से जो प्रोपेगेंडा किया गया है ना कि इस्लामी मुफ्ती को बुला लो, मुफ्ती फतवा दे देगा कि फ़लाँ पार्टी के साथ हो जाओ, फ़लाँ पार्टी के मुखालिफ हो जाओ, उस पार्टी का समर्थन कर दो, उस पार्टी के मुखालिफ कर दो, तो ऐसा नहीं होता हमारे यहाँ। हमारा नहीं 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 ऐसा नहीं होता है।
अच्छा, ऐसा नहीं है,
और आपने जो सवाल किया ना इनसे, कारी हनीफ साहब से, ये सवाल यही था, मैं इस बात को समझ गया था। आपका कहने का मकसद ये था कि मुफ्ती से हम फतवा मालूम कर लें तो मुफ्ती हो सकता है कि किसी पार्टी का एजेंट बन करके वो फतवा दे दे, ऐसा नहीं होता हमारे यहाँ।
ऐसा नहीं होता।
नहीं नहीं ऐसा नहीं होता, आप इनसे मालूम कर सकते हैं, वो गलत करते हैं, ऐसा नहीं होता है।
तो जो लोग करते हैं वो, जो लोग करते हैं वो
फतवा
मैं इसीलिए जानना चाहता था, कई बार अखबार में छपता है फतवा जारी हो गया।
हाँ नहीं, वो फ, वो फतवा जो है एक प्रोपेगेंडे के तहत होता है। वो फतवा जो है खाली हमारा जो मुफ्तियों का फतवा होता है, जो हमारे जो बड़े हैं उनका फतवा होता है, वो दीनी एतबार से, दीनी का मतलब कि आप शराब पी रहे हो या मैं अगर शराब पी रहा हूँ, मैं मैं अगर किसी गुनाह में हूँ तो मरने के बाद में मालिक के यहाँ मुझे ये सज़ा मिलेगी इसकी, तो इससे बचना है। वो मुफ्ती फतवा दे रहा है कि मालिक के यहाँ आपकी इतनी बड़ी पकड़ होगी, कुरान ये बता रहा है, ये बात है।
और अच्छा हनीफ जी ये बताइए, ये दोज़ख और जन्नत का क्या कॉन्सेप्ट होता है?
अच्छे काम करने वालों को मरने के बाद में जन्नत मिलेगी और बुरे काम करने वालों को जहन्नम मिलेगी, जिसको स्वर्ग और नर्क कहते हैं। तो ये हिंदू मज़हब ये
और ये जो बहुत से लोग जो है बहत्तर हूरे और जलाने का वहाँ तुमको जो है,
नहीं सर, ये ये भी गल, गलत ये
ये
हाँ ये ये बताइए, ये बहत्तर हूरे वाला क्या बताते हैं?
प्रोपेगेंडा है, ये मालूम आप पूरी तहकीक करें।
ये प्रोपेगेंडा है एक। किसी किसी ने भी, आज सोशल मीडिया का ज़माना है तो इसके तहत में किसी आम जाहिल आदमी ने कुछ बात लिख दी तो फिर उसी को प्रोपेगेंडा बना करके लोगों की भावनाओं को आहत करने के लिए या कुछ लोगों को खुश करने के लिए ऐसी खबरें फैलाई जाती हैं।
इसीलिए मुझे आप थोड़ा ज़हीन आदमी लगे तो मुझे लगा ये चीज़ें मैं खुल के पूछ सकता हूँ।
नहीं, अच्छी बात है, आपको उसमें गलत
तो ऐसा कुछ नहीं होता कि मरने के बाद बहत्तर हूरे मिलती, तो ये बात कहाँ से आई?
ऐसा कुछ नहीं होता, सोशल मीडिया के ज़रिए से।
सोशल मीडिया के।
ये सोशल मीडिया की ही करामात है। और बल्कि मैं तो जो है इससे उठ कर के ये कहता हूँ कि ये
इलेक्शन
मौजूद मौजूदा दौर की जो बातें हैं ना, जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है इस्लाम के ख़िलाफ़, उसी का नतीजा है और कोई लेना देना नहीं है। बाकी आप जो है इलेक्शन के मुतालिक सवाल करते हैं तो सबसे आप कर ले, सब खड़े
नहीं नहीं, सबसे पूछेंगे, लेकिन ऐसा होता है कि थोड़ा समझ भी लेना चाहिए कि लोगों की ज़िंदगी कैसी है, उनकी रवायतें कैसी हैं।
नहीं, अच्छी बात
तो आप कितने गांव में जाते हैं?
मैं वैसे मुस्तकिल तो रहने वाला तो यहीं की, मेरी पैदाइश भी यहीं है, बाल बच्चे सब यहाँ हैं, लेकिन रहता सीकर में हूँ।
सीकर में। तो आपको सीकर के चुनाव का भी पता होगा, यहाँ का भी पता होगा, क्या लग रहा है आपको?
हालात के एतबार से ही लग रहे हैं और वैसे लगने का तो क्या है, मेरी खुश खुद की ख्वाहिश ही है कि यहाँ से साले मोहम्मद साहब जीत करके निकले और वहाँ हमारे राजू पारिक साहब हैं,
जीते दोनों कांग्रेस के कैंडिडेट हैं, तो बीजेपी को आप लोग समर्थन नहीं करते कभी?
दोनों कांग्रेस के हैं। नहीं करते हैं,
वजह क्या है उसकी?
वजह कुछ नहीं, बस एक हर एक आदमी की एक दिली भावना होती है, उसकी तरफ उनका रुझान होता है।
नहीं, कुछ तो वजह होगी कि हाँ ये हमारा काम करता है या ये हमारे खिलाफ बात करता है, कुछ तो वजह होगी।
सबकी अपनी अपनी पसंद होती है। अब यहीं पास में देखो तो मेरे दादा लगते हैं, वो बीजेपी के एकदम कट्टर समर्थक है और प्रतापपुरी के साथ में प्रचार के अंदर घूमते फिरते हैं।
कौन, दादाजी?
ये नहीं, यहाँ पास में <laughs> सामने घर है मेरा, ये मेरे बड़े अब्बा हैं।
ये नहीं है
अच्छा,
तो हर एक की अपनी अपनी भावनाएं होती हैं, तो रहते हैं बीजेपी के साथ, बीजेपी रहने वाले।
तो बीजेपी के साथ रहते। तो यहाँ लड़ाई किसमें किसमें ज़्यादा, कौन मजबूत लग रहा है?
मजबूत तो क्योंकि मैं अभी पाँच छः दिन ही आया हूँ, तो बैठते हैं लोग लोगों के बीच में, तो कुछ साले मोहम्मद के साहब के मुतालिक कह रहे हैं कि निकल जाएंगे, कुछ कह रहे हैं प्रतापपुरी साहब वो निकल जाएंगे।
मुस्लिम में भी कह रहे हैं प्रतापपुरी के लिए,
हाँ, बहुत से कहने वाले। कल से हमारे यहाँ शादी का प्रोग्राम था तो हर तवार से दोनों तरफ से बराबर की पार्टियाँ लग रही थी और बहस मुबाहसे होते रहते थे।
तब तो ऐसे में तो जो है आपको नहीं लगता कि बराबर की टक्कर?
बराबर की टक्कर की लग रही है।
और जो हिंदुओं के वोट हैं वो इनको मिलते हैं साले मोहम्मद जी को?
निकलते तो मुसलमानों की वोटिंग तो कितनी है, अट्ठावन साठ के करीब है और टोटल वोटिंग तकरीबन डेढ़ लाख से ऊपर है। तो जीतने वाला ये जीतने जीतने वाला जीतने वाला तकरीबन पिचासी से नब्बे हज़ार वोट लाएगा, वो जीतेगा।
अस्सी बयासी हज़ार वोट मिले।
तो जब साले मोहम्मद की अगर टक्कर में बता रहे हैं तो वो हिंदू भाइयों के वोट आ रहे हैं,
तो हिंदू और मुसलमान दोनों का वोट बटा हुआ है।
बटाए हुए हैं दोनों।
आप आपका क्या है कहना? आप चले गाड़ी में जल्दी में है क्या? अच्छा, तो आप जाइए, इनको छोड़ जाइए, ये बढ़िया बातें बता रहे हैं। कहाँ जाना है आपको भी?
ये रिश्तेदारी में मुलाकात के लिए जाना है।
ठीक है सर, आप जाइए, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके।
साहब का भी बहुत अच्छा लगा और वैसे मैं देखता रहता हूँ The Lallantop, खुद आपको भी देखता हूँ कई बार।
हाँ, अच्छा, आपको टाइम मिल जाता है?
<laughs> और इस वक्त गाड़ी देखते ही मैं समझ गया था, इसलिए रुक गए थे, चलो थोड़ी बातचीत कर लेते हैं।
नहीं नहीं, बहुत अच्छा लगता है आप लोग हमारे दर्शक हमको मिल जाते हैं।
चलो शुक्रिया आपका, आप हमारे गांव में पंचायत में आए।
तो आपसे पहले इधर से कोई पहले मीडिया वाला आया था?
नहीं, मेरी जानकारी के हिसाब से तो नहीं आया।
नहीं नहीं, कोई कोई नहीं आए।
बाकी साले मोहम्मद जी से पूछे आप, ये बताएंगे।
नहीं आया।
नहीं,
तो आप ये कह रहे हैं कि साले मोहम्मद जी को चाहते हैं जीतना, आपका तो नाम ही साले मोहम्मद है।
तो ये खुद ही जीते हुए हैं, ये गांव के मुखिया यही है।
हैं? आप मुखिया हो?
मुखिया तो कैसे हैं, हम बड़े हैं, उम्र में बड़े हैं, ये बैठे इनसे हम उम्र में बड़े हैं, यही मुखिया है और क्या है।
आए थोड़ा आगे आइए मुखिया जी, थोड़ा सा। अच्छा, प्रधानी का चुनाव होता है यहाँ पे, तो आप ही हैं प्रधान?
हाँ होता है। हम कैसे प्रधान हैं, हम तो एक मजदूर आदमी हैं, नहीं, सरपंच ही नहीं रहे हुए।
सरपंच, सरपंच कौन है सरपंच?
हमारे यहाँ हमारे बीलिया के है राजू सिंह नाव, राजपूतों में
अच्छा, तो कितनी है आपकी आबादी गांव की?
जी।
गांव की आबादी वोटर तो करीब 2500-2600 के करीब है वोटर, तीन तीन हज़ार के करीब है, करीब करीब तीन हज़ार।
तीन हजार वोट है।
तीन हजार लोग रहते कहाँ हैं, हमको ये क्यों नहीं दिख रहा है?
ये सब आपको ढाणियों में अलग अलग जगह पे रहते हैं।
नहीं, मुझे पता है बहुत बड़ा इलाका है और अंदर अंदर लोगों के घर होते हैं, दूर दूर पे घर होते हैं ना।
हाँ, अलग अलग। मैंने जैसे आपको पहले बताया ना कि खेत के हिसाब से लोग रहते हैं, जिसका जहाँ खेत है वो उसी हिसाब से वहाँ रहता है।
चाचा आप कहाँ रहते हैं?
मैं यहीं रहता हूँ।
यही रहते हैं। आप क्या करते हैं?
कारोबार करते हैं घर ये खेती बाड़ी,
किस किस चीज़ का कारोबार है?
खेती बाड़ी का। बक बकरी है
खेती बाड़ी। बकरी।
बकरा बकरी
कितने बकरे बकरी हैं आपके पास?
पच्चीस तीस ही के, तीस ही के, तीस
हैं? तीस बकरे हैं या बकरी?
बकरे अभी तो
बकरे।
बकरा के ले जाओ, वही बता दो।
बकरे आना है कौन
बकरा ईद मौसम में
ईद की मौसम लेता है सूरत
सूरत ले जाते हैं बकरे।
हाँ,
अभी बकरे पालते हैं और जो है जब सीजन आता है बकरा ईद का, उस उस वक्त में जो है सूरत ले जाते हैं मंडी।
सूरत ले जाते हैं यहाँ से आप? कितनी उम्र है आपकी?
तिहत्तर।
तिहत्तर। तो आप जो है यहाँ से सूरत बकरे लेकर जाते हैं तो कितने में बिकता है बकरा?
बकरा तो जैसा बकरा ज़्यादा में अलग अलग बिकते।
हाँ? जैसे अभी हमने जो है ये साले मोहम्मद जी से एक मुर्गी जो है जीत को दिलवा दी, एक मुर्गा एक हज़ार रुपये में दिलवाया। आपको बकरा देना हो तो कितने में दोगे?
अभी बकरा पाँच में मिल जाए नहीं मिले पचास में।
हाँ। हाँ?
पाँच हज़ार से ले
ये कह रहे हैं कि बकरे की रेट अभी तो कम है, मान लो जैसे अभी दस में मिल जाएगा, लेकिन बकरा ईद के मौसम में सीधा डबल हो जाता है, बीस हज़ार हो जाएगा,
अभी कम है।
पचास। अच्छा, जो कुछ बकरे देखते हैं कि उसमें कहीं कुछ लिखा रहता है या कुछ बना रहता है तो लाख लाख रुपए में बिकते हैं, ऐसा होता है क्या?
पचास भी हो जाता
है।
आपके कोई बकरा इतने में बिका?
नहीं एक बकरा बिका पैंसठ हज़ार में
नहीं। पैंसठ हजार। क्यों बिका पैंसठ हजार में? वो ज़्यादा वजन नहीं था,
वो अपने पसंद आया ले लिया अभी कोई लिखा है कुछ नहीं था।
कुछ लिखा नहीं था। और वजन कितना होता वो?
वज़न कुंटल का वो एक कुंटल।
एक एक कुंटल का बकरा। अरे एक कुंटल का बकरा कहाँ होता है?
हाँ, एक कुंटल जिंदा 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 बकरा एक कुंटल का, उस उसका जो खान पीन होता है काजू बादाम होती है।
हाँ जिंदा एक कुंटल वजन।
सौ किलो का बकरा।
हाँ हाँ, सौ किलो का बकरा, ये मारवाड़ है, ये मारवाड़ में सौ किलो का बकरे हो जाते हैं, ऐसी बात नहीं है।
हाँ, सौ किलो का बकरा तो आज तक हमने नहीं देखा है, ज़्यादा ज़्यादा जो भी बीस पच्चीस की।
आपने नहीं देखा होगा, लेकिन ये अस्सी साल के बुजुर्ग बता रहे हैं तो मानना तो पड़ेगा।
अरे मानेंगे ही भाई, क्यों नहीं मानेंगे? हैं?
होता है साहब।
तो आप यहाँ के कब से रहने वाले रह रहे हैं?
यहाँ यहाँ तो हमारे बाप दादा ऐसे रहते कि पीढ़ी गुजर गई।
हाँ। अच्छा, तो अब जो है आप लोग भी सिंध से आए थे?
हम क्या पता हमको तो मालूम है कोई कभी आया कब आया हमको कोई पता नहीं।
अच्छा, जो लोग यहाँ हैं वो प्रॉपर यहीं रहने वाले हैं या सिंध से पलायन करके यहाँ आए थे?
देखो, ये भी मैं मैं आपके सामने ये बात का भी खुलासा कर देता हूँ कि ये भी एक मीडिया का प्रोपेगेंडा है। सिंध से इस पता नहीं कौन सी सदी में, कौन से सन में और किस ज़माने में आए थे बाप दादा जो है, कोई आज ज़माने गुजर गए होंगे, कई सालों गुजर गए होंगे। अब तो इसी मट्टी के अंदर रह रहे हैं, और अगर कोई मर जाता है इसी मट्टी में दफन होता है, यहीं रहते हैं। यहाँ खेत है, ज़मीन है, खलियान है, सब कुछ यहीं का है। अब तो कोई उधर से कोई लेना देना नहीं है।
और जैसे बहुत से लोगों ने कहा,
ये ये जो ये जो घर वापसी का जो नारा है ना, तो ऐसा कुछ भी नहीं है।
हाँ,
हम इसी ज़मीन में पैदा हैं, इसी ज़मीन में रहे और इसी ज़मीन में मरना है, और इसी ज़मीन के लिए हम आज भी जो है रक्षा के लिए।
और राहत इंदौरी साहब का एक शेर है ना कि मैं तो ज़मीन में दफ, हाँ, इसी ज़मीन में दफन हो जाऊंगा, और इस टाइप से एक, एक बड़ा अच्छा शेर है उनका।
हाँ हाँ है जहाँ
नहीं, उसमें तो किसी को कोई संदेह नहीं। अच्छा, जैसे बहुत सारे लोग यहाँ से जो है, जो बॉर्डर के एरिया थे, खासकर पंजाब में या राजस्थान में, तो वो इधर के लोग उधर गए, उधर के लोग इधर आए, तो अभी भी तो बोली चाली ये सब तो मिलता ही है लोगों का।
नहीं, बोली चाली तो जो अब हम हम जो नई नस्ल है ना, हम लोग तो नहीं समझते हैं, लेकिन बाकी जो हमारे पूर्वज है, जो बड़े हैं, बुजुर्ग है, जो तो वो लोग जो है थोड़ी बहुत उनके समझ में आती है, बाकी हमारे अंदर तो वो चीज़ नहीं है, ख़त्म हो गई। जो युवा पीढ़ी है उसमें वो चीज़ बाकी नहीं है, पहले वाली ख़त्म है।
और आजकल जो बड़ा देश में आप देखते हैं बड़ा धार्मिक चीज़ों पे होता है और कम्युनल लाइन बड़ी मोटी होती जा रही है, आपको समझ होगी इसकी, तो इस पे आप क्या सोचते हैं?
इस मामले में एक ही बात कहना चाहता हूँ, ये सब जो है राजनीतिक प्रोपेगेंडे है और सोशल मीडिया के ज़रिए से जो बदनाम किया जाता है ना, एक कौम को लेकर के टारगेट किया जाता है, एक ही कौम की बदनामी होती है, एक ही कौम को दिखाया जाता है, जैसे आपने अभी दो तीन सवाल किए हैं, तो ये सब जो है राजनीतिक प्रोपेगेंडा है, इसके अलावा इसकी कोई हैसियत नहीं है। और अगर ये आप और से भी किसी से मालूम कर सकते हैं।
नहीं, मैं तो सवाल इसलिए पूछ लेता हूँ कि ताकि लोगों को सच्चाई पता चले।
नहीं नहीं, आपका पूछना, आपके हज़ारों दर्शक है, आप उनको दिखाओ, वो देखेंगे, अभी लाइव देख रहे होंगे, कितने लोग लाइव देख रहे होंगे, हम खुद भी देखते हैं आपका। लेकिन मेरे कहने का मतलब ये है कि ये सब जो है राजनीतिक प्रोपेगेंडा,
बहुत गलत चीज़ें भी फैलाई गई हैं।
ये मैं कह रहा हूँ आपको निन्यानवे परसेंट जो है खालिस एक कौम को लेकर टारगेट किया गया, सच्चाई नहीं है इसमें। ये सब जो है मीडिया का, सोशल मीडिया का इसका कमाल है। भाई आपको मालूम है आज बच्चे बच्चे के हाथ में स्मार्टफोन है, बड़ों के हाथ में स्मार्टफोन है, स्मार्टफोन का ज़माना है, स्मार्टफोन का दौर है, तो सभी उस चीज़ को देखते हैं, तो उस हिसाब से जैसा देखते हैं वैसा यकीन करते हैं। लेकिन हकीकत ऐसी नहीं है। मैंने अभी जैसे आपको बताया, अब आप जो है चैनल के माध्यम से यहाँ पर आए, 500 किलोमीटर का सफ़र तय करके आए हैं, दिल्ली से चल के आए। हमारा अभी ये साले मोहम्मद साहब थे चाचा, इन्होंने क्या बोला कि भाई चाय पहले उनको दे दी गई, लेकिन उन्होंने नहीं ली कि भाई पहले जो है ये हमारे मेहमान है।
ठीक बात है।
भाई हिंदू मुसलमान वो एक अलग मैटर है, लेकिन मेहमान है हमारे।
आप लोग क्या, लेकिन बहुत बहुत एक एकजुटता है, मैंने देखा है कि बहुत संस्कृति आपके गांव भी, नाम भी एक जैसे होते हैं।
हाँ, एकजुटता है। आ, आज भी हमारे शादी ब्याह होता है, हिंदू भी आते हैं और दूसरे जो है जो नीची जाति के एस सी एस टी के लोग होते हैं वो भी आते हैं, कंधे से कंधा मिला के साथ।
जाति तो क्या है कि नीची ऊंची कुछ नहीं होती, सब इंसान बराबर होते हैं। जाति में तो खैर लोगों को नहीं मानना चाहिए, मेरा ऐसा मानना है। और अच्छा, मुस्लिमों में भी जातियां होती हैं क्या?
हाँ, मुस्लिमों अलग अलग गोद होते हैं छोटे छोटे, जैसे मुसलमानों में जो बड़ी सिटियों में लोग रहते हैं उनमें अलग गोद होते हैं। अब हमारे यहाँ है तो हम अलग पहचाने जाते हैं। हमारे प्रॉफिट जो है मोहम्मद साहब थे ना, उन्होंने कुरान में एक बात कही है, या अय्युहन्नास इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उनसा वजअलनाकुम शुऊबन व क़बाइल लितआरफू।
इसका पूरा खुलासा और मतलब ये है कि मालिक ने ये कहा है, जिसने ईश्वर ने हमें जो पैदा किया, उसने ये कहा कि ज़मीन के ऊपर मैंने इंसानों को उतारा तो सब एक ही मालिक की पूजा करने वाले, एक रब को मानने वाले, लेकिन इंसानों को जो कबीले, ख़ानदान, बिरादरी, समाज में बांटा है इस वजह से कि ताकि एक दूसरे की पहचान हो जाए कि आप जो है अलग चीज़ से ताल्लुक़ रखते हैं, हम अलग चीज़ से ताल्लुक़ रखते हैं, एक पहचान के तौर पे। बाकी हम सब इंसानियत के नाते सब एक है। ये तो हमारे कुरान में जो है प्रोफेट मोहम्मद साहब ने कही है, हमारा इस पर यकीन है, ईमान भी है।
ठीक बात। लेकिन ये आ, बड़ा अच्छा है कि आप लोग जो है गांव में रहते हैं, दूर दूर एक जगह पे एकजुट होकर चाय वाय पीने बैठ जाते हैं।
हाँ, चाय तो अभी पी ना सालिम मोहम्मद साहब की आपने चाय पी है अभी।
इधर आ जाओ, इधर आ जाओ दोस्त, तुम लोग भी आओ यार, जरा मसाला बाद में मिला लेना, क्या कर रहे हो? अच्छा इधर आ जाओ। चुनाव आ रहा है ना अभी, चुनाव पे थोड़ा बताओ क्या चल रहा है यहाँ गाँवों में। अच्छा
चुनाव के चुनाव के बारे में मेरा तो स्पष्टीकरण ये है, बाकी आप ये हमसे बड़े लोग हैं, इनसे मालूम कर लो कि ये जो पिछला जो है 2018 से लेकर के 2023 का जो कांग्रेस का कार्यकाल था ना, उसमें मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ भाई, आज जो है बीजेपी भी बड़े बड़े जो है वादे कर रही है और कांग्रेस भी जो है बड़े बड़े वादे कर रही है, लेकिन कहने में और करने में फ़र्क होता है, ये तो आप भी समझते हैं।
बिल्कुल।
कहना अलग होता है, करना अलग होता है। तो मैं तो एक चीज़, ये मेरी भावना है, मेरी भावना क्या है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। बाकी हर आदमी आज़ाद है, कोई किसी से बंधा हुआ नहीं है, कोई किसी से जुड़ा हुआ नहीं है। हर इंसान की सोच अलग होती है, दिमाग अलग होता है, हर आदमी अलग सोचता है। अगर कोई किसी के साथ चला जाए तो कोई रोक नहीं सकता।
आप क्या सोचते हैं?
मैं ये सोचता हूँ कि कांग्रेस का जो 2018 से लेकर के और 23 का जो कार्यकाल रहा ना, उसमें जो Ashok Gehlot साहब जो योजनाएं लेके आए, जैसे मिसाल के तौर पे उसमें बड़ी योजना क्या है, वो 25 लाख रुपए का बीमा है। किसका? कि अगर किसी के गुर्दे फेल हो जाए या कोई आदमी जो है बीमार हो जाए, जिसके पास में गरीब आदमी है, रहने के लिए छप्पर नहीं है, जिसके पास में खाने पीने का इंतज़ाम नहीं है, तो अस्पताल में जा कर के और चिरंजीवी के ज़रिए से वो अपने 25 लाख रुपए का इलाज फ्री करा सकता है। जैसे मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ, अभी बीच की बात है, मैं भी सीकर ज़िले में एक गांव है, खंडेला कस्बा है बड़ा,
आपको इसका फायदा मिला चाचा? आपको इसका फायदा मिला?
मेरे मेरा मेरे को मिला ना, मैं वही तो बता रहा हूँ आपको, मेरे को मैं वही चीज़ बता रहा हूँ। मेरा बच्चा जो है बीच में उसको बुखार हो गई, बुखार उसके जो है सिर में तेज़ हो गई, तो हुआ क्या कि हम सरकारी अस्पताल में ले जाने के बजाय जो है पहले प्राइवेट में लेके गए, तो अस्पताल वाले ने पचपन हज़ार रुपये बताए कि फीस लगेगी तीन दिन की। कितने?
तीन दिन
तीन दिन की फीस पचपन हज़ार रुपये।
प्राइवेट में।
हाँ, प्राइवेट में।
ठीक है।
फिर हमने ये कहा कि भाई हम यहाँ इलाज जो है सोचेंगे विचार करके। फिर हमने हमारे जो बड़े जानकार थे उनसे मशवरा किया, तो उन्होंने सीकर के अंदर एक जनाना अस्पताल है सरकारी, वहाँ पर चिरंजीवी योजना भी चालू है, वहाँ लेके गए। बच्चे को कुछ बुखार था, दो दिन इंजेक्शन दवाई लगी और जो है बोतल लगी, उसको आराम मिल गया, वो ठीक हो गया। अब 25 लाख रुपए एक गरीब आदमी, मजदूर आदमी, नॉर्मल आदमी इलाज फ्री करवा रहा है, तो ये Ashok Gehlot साहब की अच्छी योजना है ना। और पूरे हिंदुस्तान में कहीं पे भी नहीं है, ना बिहार में है, ना उड़ीसा में है, ना बंगाल में है, ना दिल्ली में खुद में नहीं है।
और आयुष्मान योजना भी तो थी मोदी जी की,
उसमें हमें फ़ायदा नहीं मिला ना, फ़ायदा नहीं मिला।
आप लोग को मिला फायदा चाचा? ये चिरंजीवी योजना जानते हो क्या है?
हाँ ये तो हमारे हमारे
मोदी जी का एक ही फ़ायदा है, जो सिटियों के अंदर नगर पालिका में कचरे वाली गाड़ी है उसका फ़ायदा है बस, और और उससे हमें तो कोई नज़र आ नहीं रहा। और आप पूछ ले भाई,
मकान वकान आप लोग के गांव में लोगों को मिले हैं, शौचालय वौचालय?
शौचालय मिले हैं, लेकिन शौचालय वो ऐसे शौचालय मिले हैं, प्रधानमंत्री आवासीय मकान भी मिले हैं, शौचालय भी मिले हैं, ऐसी बात नहीं है, वो पहले से मिलते आ रहे हैं। ये चीज़ आप इस चीज़ को अभी जो है 2014 के बाद में मत लागू करो।
हाँ ठीक है,
ये पहले से जो पहले आवासीय योजना होती थी, अब प्रधानमंत्री आवासीय योजना हो गई।
हाँ
आवास के जरिए से पहले भी आती थी, अभी भी आ रही है, ये बात है।
ठीक बात है। आप लोग के गांव में भी फ्री राशन लेना पड़ता है लोगों को?
हमको फ्री मिलता है सब।
मिलता है, मिलता है।
जी।
तो ये काम कैसा है सरकार का?
हम्म?
ये काम कैसा है सरकार का?
हमारे का सही है हमारे साथ तो।
और ये Ashok Gehlot की जो ये चिरंजीवी योजना बता रहे थे उसके बारे में पता है आपको?
और ये अभी कागज़ बिना हमारा बिना हाँ, बिना ज़रूरत हुई तो इस्तेमाल करेंगे।
बन गया है। और आपके यहाँ जो है लोगों को मोबाइल मिले जो सरकार बांट रही थी?
वो भी किसी को मिले किसी को नहीं मिले मिले।
किसी को मिले, किसी को नहीं। और ये जो गारंटी, सात गारंटी दे रहे हैं Ashok Gehlot, इस पे आप लोग को भरोसा है?
गारंटी क्या नहीं?
वो ये क्या है, थोड़े बुजुर्ग पुराने आदमी है।
अच्छा, आपको पता है
हाँ जी जी।
तो इस पे आपको भरोसा है?
हाँ जी भरोसा।
Ashok Gehlot के काम पे आप लोगों को भरोसा है?
जी बिल्कुल भरोसा।
और जो बीजेपी की सरकार थी, वसुंधरा जी भी तो काम करती थी, तो उनका काम कैसा लगता था?
हाँ बिल्कुल कर दी। उनका भी ठीक था अब उन्नीस बीस का फ़र्क होता है ये बीस है ये उन्नीस है इतना ही फ़र्क है काम तो
क्या लग रहा है इस बार जो है, जैसे राजस्थान में पाँच साल में सरकार बदल जाती है, आपको क्या लग रहा है इस बार सरकार रिपीट हुई तो इतिहास बन जाएगा?
रिपीट होगी सरकार। देखो अब क्या बनता है।
हैं?
लग तो ये रहा कि रिपीट होगी इतिहास बनेगा फिर।
अच्छा, आप कहाँ से भाई साहब? बहुत बेहतरीन तरीके से आराम फरमा रहे हो। हाय,
दाढ़ी वाले बे हैं बगैर दाढ़ी वाले बोल को आगे।
हाँ।
दाढ़ी बड़ी वाले होते हैं ना, जैसे छोटी दाढ़ी वाले बोल नहीं सकते। वो उधर दाढ़ी वाले जो चाचा ये यही बताएगा।
बड़ी दाढ़ी वाले बोलेंगे, छोटी दाढ़ी वाले नहीं बोलेंगे?
हाँ नहीं बाद में नहीं बोलेंगे, इकराम नहीं बोल नहीं
इकरामन इकराम इकराम के तौर पे
क्यों नहीं बोलेंगे?
सकते, नहीं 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 बोलेंगे, बड़ी दाढ़ी वाले बोलेंगे।
हैं? तो आप अपनी दाढ़ी कब बढ़ाओगे?
आती नहीं क्या लोग खाना है, खाने कहीं मिलता नहीं।
यार ये बड़ा दुख है, हैं? ये बड़ा दुख है।
ये दुख है।
हमको बहुत लोग मिले, लेकिन जैसे हम पूरे चुनाव में घूम रहे हैं, लेकिन आपका क्या नाम भाई साहब?
मेरा नाम मोहम्मद
मोहम्मद। और
मोहम्मद खान।
मोहम्मद खान से ज़्यादा आराम से स्वैग में बात करने वाला आदमी अभी तक नहीं मिला जो आराम से लेट के बात कर रहा हो। क्या करते हैं भाई साहब?
कुछ नहीं करते, बस बैठे।
कुछ ना करना भी बहुत कुछ है।
नहीं कुछ नहीं, बस ये ढाबे आते हैं वापस जाते हैं, ये काम है यहाँ।
हाँ, ये काम है। तो आपने वो वाली जो लाइनें हैं उसको बहुत ही गंभीरता से ले ली है क्या? कि एक लाइन है कि अजगर करे न चाकरी, पंछी करे न काम, और दास मलूका कह गए सबके दाता राम।
<laughs> बस यही है।
है? यही है,
<laughs>
कुछ नहीं करना है। तो रोजी रोटी घर का खाना पीना कैसे चल रहा है?
ऊपरला चला रहा है, मेरी क्या ताकत है चलाने की।
अरे कुछ तो अपने से भी करना होगा, नहीं तो आदमी लेटा रहे पड़ा रहे जो है सब ऊपर वाला ही दे देगा। ऊपर वाला भी उसी को देता है जो मेहनत करता है, काम करता है।
हम कुछ नहीं करते, हम तो सोते पड़े बस, ये काम है।
शादी हो गई?
शादी हो गई, हाँ, बच्चे चार है।
अच्छा, कितने बच्चे हैं? चार हैं।
हम्म।
तो कितनी शादी हुई आपकी?
एक ही हुई, हाँ, वही रोई जगह
एक ही हुई। हाँ? वही नहीं हो रहे, समझ रहा है। हैं?
एक हुई शादी, बच्चे चार।
हाँ, अच्छा,
हाँ।
एक शादी में सोलह सोलह बच्चे हैं।
क्या चीज, क्या कह रहे हैं?
अरे एक शादी में मुसलमानों के सोलह सोलह अठारह अठारह बच्चे हैं।
सोलह सोलह अठारह अठारह बच्चे, क्या बात कर रहे हैं?
हाँ मैं कर रहा हूँ सही के सच में कह रहा हूँ।
तो आप किसी को देखे हैं या ऐसे सुनी सुना
देखे हैं, क्यों नहीं देखे?
हमारे गांव में मिसालें हैं,
हैं?
हाँ
गांव में, हमारे गांव में है बहुत सारे लोग जिनके पंद्रह पंद्रह चौदह चौदह बच्चे हैं।
क्या बात कर रहे हैं?
बात तो वही कर रहा हूँ जो हकीकत है।
तो एक साल में कम से कम हजार वोट बढ़ाते हैं, हर गांव में हजार दो हजार साल में वोट बढ़ते हैं मुसलमानों के।
क्यों ऐसा क्यों करते हैं?
क्यों ऐसे बच्चे वो ज्यादा होते?
ऐसा इसलिए करते हैं कि जितने वोट बढ़ेंगे हमारे मुल्क की जो है ताकत बढ़ेगी, हम जो है विश्व गुरु बनेंगे। विश्व गुरु जबान से बोलने से थोड़ी बनता है, कुछ करना भी तो पड़ता है ना, मेहनत भी तो करनी पड़ती है।
अरे आबादी बढ़ेगी और खाने को नहीं है तो ये ठीक है क्या?
खाने को कैसे नहीं है? अभी आप इन, आप कितने टाइम खाते हैं दिन में?
हम तो दो ही टाइम खाते हैं।
ये सब तीन तीन टाइम खाने वाले हैं। और क्या खाते हैं आप? तो जो है गेहूं की फलकी खाते होंगे, ये सब बाजरे की दो दो तीन तीन रोटी खाने वाले आदमी, तो ताकत तो आएगी ना।
हाँ, यही सब खाते
बाजरा तो ताकतवर होता है, उसमें घी और जो है गुड़ वगैरह सब मिला करके फिर छाछ रबड़ी, ताकतवर चीज़ें।
अरे एक बच्चे वाले तो हमारे भूख मर रहे हैं।
हैं। हाँ,
दस बच्चा है वो पाँच सौ पाँच सौ रुपये पाँच हजार शाम के लाते, एक पाँच सौ रुपये लेके आता है, क्या है?
आप भी सोचो,
तो गजब बात कर रहे हैं।
हर घर में एक लेबर है,
सरकार का जोर है कि दो बच्चे अच्छे, आप लोग कह रहे हैं सोलह सोलह।
वो तो किस्मत की खा रहे हैं ना, ये थोड़ी है कि दो से लखपति हो जाएगा और एक वाला ज्यादा वाला गरीब हो जाएगा, ये तो
देखो ये ये मैं इसमें एक एक पॉइंट और है, उसका भी मैं आपके सामने खुलासा कर देता हूँ। लोग जैसे अभी इन्होंने कहा कि सोलह सोलह बच्चे हैं, लेकिन इसमें हो सकता है कि आपके दर्शक जो है कि भाई ये दाढ़ी टोपी वाले हैं तो इनका तो काम ही ये रात दिन बच्चा पैदा करने का। <laughs> तो मैं आपको एक बात ये भी बता देता हूँ कि ऐसा नहीं है, अगर कोई बच्चे पैदा कर रहा है तो अपनी हिम्मत की बुनियाद पे कर रहा है। भाई गवर्नमेंट अगर कोई सुविधा दे रही नहीं भी दे रही तो आदमी मांगने थोड़ी जा रहा गवर्नमेंट के पास में। उसका अपने मालिक के ऊपर भरोसा है, वो खुद मेहनती आदमी अपने बच्चों के पेट स्कूल भी पढ़ाता है।
मेहनत तो समझ में आ रहा है कि सोलह सोलह बच्चा पैदा हो जा रहा है।
नहीं मेहनत नहीं पढ़ा, वो पढ़ाता भी है, उनकी जो है लिखाई भी कराता है, उनकी वो एजुकेट भी करता है, उनकी तालीम भी अच्छी करता है, सब होता है।
आप, मेरा कहने का मतलब ये है कि जैसे सरकार का जोर है कि दो ही बच्चे अच्छे हैं क्योंकि आदमी जो है उतना पढ़ा नहीं पाता, महंगी फीस हो गई आज के टाइम पे। तो ये पहले सोलह सोलह बच्चे लोग पैदा हो रहे थे या अभी भी जब पढ़ लिख लिए तब भी ऐसा है?
अभी तो ये तो क्या है मजाकिया शोशा है, तो आप इसको ज़्यादा वो सीरियस मत ले।
नहीं नहीं, सीरियस नहीं ले रहा हूँ मैं, इसे जानकारी के लिए पूछ रहा हूँ।
नहीं जानकारी उसमें ठीक है, वैसे
अब लोग जैसे अवेयर हो गए हैं तो कम है,
वो भी फ़र्क पड़ गया है, पहले पहले के मुकाबले अब फ़र्क पड़ गया है। पहले जितनी लाइन लगती थी वैसा नहीं है, लेकिन अभी भी है, ऐसी बात नहीं है, ठीक है।
अभी भी है
हाँ पाँच पाँच छः छः दो दो चार चार तो करीब करीब आम सही है।
आम से।
अभी भी ये क्या है असल में जो लोग जो है सिटी के होते हैं ना, अब देखो इसमें इसमें एक बात है, यहाँ पर मैं हम जो हम बैठे हैं आपके सामने, क्योंकि मीडिया आपके सामने जो है सारे हम लोग टोपी वाले आ रहे हैं, तो हो सकता है आपके दर्शक यूँ समझते होंगे कि इन बाकी यहाँ हमारे जो हिंदू भाई है उनके भी यही हाल है, हमारे तरह ही आठ आठ दस, उनमें भी आठ आठ दस दस होते हैं, पाँच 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 भी होते हैं।
हाँ, उनमें कितने होते हैं? आठ आठ दस दस। हाँ,
अब फर्क पड़ गया है, पहले की बता रहा हूँ मैं आपको ये बात, ऐसी बात नहीं है।
आठ आठ दस दस बच्चे यहाँ पे और लोगों के भी होते हैं, हिंदुओं के भी।
हाँ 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 हिंदू लोगों के भी है, और भाई मैं तो
तो इसके पीछे आप तालीम की कभी मानते हैं या फिर कि बिजली नहीं आती थी घर में?
तालीम भी है, नहीं बिजली भी है, तालीम भी है, पानी भी है, चौबीस घंटे पानी भी चलता है, सब है। लेकिन इस मा अभी प्रेजेंट में किसी हिंदू भाई के अगर पाँच सात बच्चे हैं तो मेरी जानकारी नहीं है, क्योंकि मैं यहाँ रहता नहीं हूँ, मैं सीकर रहता हूँ। आप बाकी इनसे पूछ सकते हैं। इन ये बता, मेरे खुद के दो लड़की है, दो लड़के हैं।
आपके कितने बच्चे हैं? तो आप आपके देखिए कम है पहले के मुकाबले लोगों की, जैसे आप बता रहे हो सोलह सोलह, तो आपने कुछ सोच के कम बच्चे पैदा किए होंगे ना?
बस सोचना यही है कि खान पीन का फ़र्क हो गया, और कोई आप इस चीज़ को उधर उधर मत, बस कि गवर्नमेंट की कोई पाबंदी, गवर्नमेंट के दबाव, ये कोई चीज़ नहीं है। नहीं, हमने जो किया है ना कम, कोई गवर्नमेंट की वजह से नहीं किया है, हमने इसी वजह से किया है कि खान पीन का फ़र्क हो गया। तो खान पीन की वजह से औरतें भी और आदमी में खुद में भी वो ताकत नहीं रहती है जिससे वो बर्दाश्त कर सके, तो इस वजह से जिससे माहौल है खान पीन का उस हिसाब से चल रहे हैं। देसी चीज़, आज देसी चीज़ थोड़ी बाकी हर चीज़ पहले ज़माने में तो हर चीज़ देसी हुआ करती थी, खान पीन अच्छा हुआ करता था, अब तो सब जो है वैसे ही तैयार हो रही है।
नहीं, जैसे क्या होता है, इससे औरत का जो शरीर होता है उस पर भी बहुत बुरा असर पड़ता है।
फ़र्क पड़ता है उसमें, सब चीज़ पे फ़र्क पड़ता है, शरीर टूट जाता है, आदमी खुद कमज़ोर हो जाता है, बुढ़ापा जल्दी आ जाता है, वो सारी चीज़ें हैं। हम हमें भी बताई गई है इस्लाम, लेकिन कहने का मतलब ये है कि ये कोई
हमारे तो भी होले होले बच्चों माँ थाने बताऊं तो जवान बात करो, मल साहब बात करो।
क्या कह रहे हैं, क्या कह रहे थे?
नहीं, आप अगर गांव में प्रेजेंट में अगर किसी की है तो आप मालूम कर सकते हैं। मैं मेरी जानकारी में तो है नहीं, मैं तो क्या बताऊं आप। प्रेजेंट में अगर किसी के हो तो आप इनमें से किसी को पूछ सकते हैं, वो बता देंगे।
जैसे इधर आप, आपका क्या नाम है?
मेरा नाम सर श्याम सुंदर है।
श्याम सुंदर। आप कहाँ से हो?
मैं सरनाथ से हूँ, रामदेवरा से आगे।
रामदेव। और आपका क्या नाम है? इधर आ जाइए जरा, आप दोनों आ जाइए। जैसे आप दोनों यंग हैं, तो अब जैसे इन्होंने बताया कि जो है कई लोगों के सोलह सोलह बच्चे पैदा होते थे, हैं?
बिल्कुल है है।
तो अब जो आप लोग यूथ हो, आप लोग क्या चाहते हो आपकी शादी हो तो?
यही है, बच्चा ज़्यादा होना चाहिए। हाँ, ज़्यादा ही होना चाहिए।
ज़्यादा होना चाहिए।
कम में क्या, ज़्यादा में फ़ायदा ही है।
ज़्यादा में क्या फ़ायदा है?
फ़ायदा ही, कमा के लाते हैं बच्चे। पाँच शादी हो गई।
अभी आपकी शादी हो गई है? कितने कितने बच्चे हैं?
दो।
तो अब रुकना है कि आगे बढ़ना है अभी?
नहीं, रुकना ही है।
अब नहीं करना है ना बच्चे?
नहीं, बच्चे तो बढ़ाना ही है।
अभी बढ़ाने हैं?
हाँ।
कितने तक ले जाओगे?
दो चार और बढ़ेगी बड़ी।
क्या करते हो?
लोहे का काम, फैब्रिकेशन का।
लोहे का काम, फैब्रिकेशन।
हम्म।
और घर में घर में कौन कौन लोग हैं?
घर में
आप कितने भाई बहन हो?
चार।
चार।
जी।
तो आप जैसे कितना कितना खर्चा कमाई हो जाती है आपकी?
हज़ार बारह सौ रुपये दिन में कमाते हैं।
अब हज़ार बारह सौ आप दिन में कमाते हो और पाँच सात बच्चे हो जाएंगे तो कैसे पालोगे?
वो और कमाएंगे, बच्चे भी कमाएंगे तो हज़ार बारह सौ दिन के लाएंगे।
तो उनको आप पढ़ाओगे लिखाओगे नहीं, उनको कमाओगे?
पहले पढ़ाएंगे, बाद में वो कमाएंगे।
आप क्या सोचते हो भाई?
सर मैं तो विश्नोई कम्युनिटी से हूँ और मैं खुद गवर्नमेंट वेटनरी डॉक्टर हूँ।
हाँ हाँ,
दो ही बच्चे हैं मेरे तो।
दो ही बच्चे हैं। तो आप लोग क्या सोचते हो कितने बच्चे होने चाहिए?
अभी दो ही का ही सोच रहे हैं।
दो ही क्या सोचा? आप जैसे ये दो सोचे हैं, आप सात सोच रखे हो।
अलग अलग सोच है, सबकी अलग अलग सोच है।
और चुनाव में क्या सोचे?
चुनाव में कांग्रेस को देना वोट, बस बचपन से देते हैं।
बचपन से।
जी।
बचपन में कहाँ आदमी वोट देता है यार, अठारह साल के बाद देता है।
वही हमारे बाप दादों ने दिया है, कांग्रेस को दिया, हम भी कांग्रेस को देते हैं।
अच्छा, और आप लोग का क्या है यहाँ पे?
वोटिंग तो सर हमारे उधर हम भी कांग्रेस को ही दे रहे हैं।
कांग्रेस को साले मोहम्मद।
सर।
चलिए, अच्छी बातचीत रही, बहुत सारी नई नई चीज़ें पता चली गांव में आकर के। मुर्गे बकरे का दाम पता चला, चाय का स्वाद पता चला, और जो है बच्चे कितने होने चाहिए इसका इसका पता चला। साले मोहम्मद जो तो जो यहाँ के प्रत्याशी हैं मंत्री जी वो तो नहीं मिले, दूसरे साले मोहम्मद जी मिले, इन्होंने बहुत बढ़िया चाय पिलाई। बाकी हमको ये भी पता चला कि चुनाव की तासीर क्या है, यहाँ के लोगों की संस्कृति क्या है, कैसे घुल मिल कर मिलजुल कर रहते हैं। पता ये भी चला कि जो ये बहत्तर हूरों वाला कॉन्सेप्ट है उसको हनीफ जी यहाँ थे, उन्होंने बताया कि ये बिल्कुल गलत बात है, ऐसा नहीं होता है, ये सोशल मीडिया और मीडिया के ज़रिए फैला दिया गया। पता ये भी चला कि जो ये मुस्लिम इलाके हैं यहाँ पे कांग्रेस मजबूत है, लेकिन बीजेपी को भी मुसलमानों का वोट यहाँ मिलता है।
नहीं नहीं, मुस्लिम मुस्लिम इलाके नहीं, हमारे गैर मुस्लिम भाई भी है, वो भी हमारे साथ ही रहते हैं सब। कहने आप इस चीज़ को दो, दोनों को साथ में, इलेक्शन में भी ऐसा नहीं है, बीजेपी के साथ भी जुड़े, बीजेपी के साथ भी जुड़े हुए हैं, कांग्रेस के साथ भी जुड़े हुए हैं।
वही तो मैं कह रहा हूँ कि आधे आधे बट गए हैं।
और जैसे हमारी ये पंचायत है केलावा, ये Pokaran के अंदर
नहीं, मैं इसीलिए बोल रहा था कि जैसे बहुत जगहों पे बीजेपी को मुस्लिमों का वोट नहीं मिलता है, लेकिन इस जगह पे वहाँ पे यहाँ पे मिलता है और यहाँ दोनों की लड़ाई यही है। दिलचस्प लड़ाई ये है कि जो साले मोहम्मद हैं उनको अगर जीतना है तो वो हिंदू वोटों में सेंधमारी करेंगे, उनको हिंदुओं का वोट मिलेगा तब वो चुनाव जीतेंगे, और प्रतापपुरी जी चुनाव तब जीतेंगे जब उनको मुसलमान वोट देंगे।
नहीं नहीं नहीं, आ, आप इस चीज़ को भी सामने रखो कि साले मोहम्मद जी को कोई मुसलमान होने की वजह से हिंदू वोट नहीं मिलेगा, वो काम की वजह से मिलेगा। सब देते हैं, पहले से ही देते आए हैं।
मैं बात आपकी सही है, लेकिन मैं क्या कह रहा हूँ कि यहाँ अगर साले मोहम्मद को जीतना है तो उनको हिंदुओं का वोट मिलेगा जैसे इन्होंने बताया, तब वो जीतेंगे।
हाँ बिल्कुल मिलता है, मिलता है, खुशी खुशी मिलता है।
प्रतापपुरी जी को भी अगर चुनाव जीतना है तो अगर मुसलमानों का वोट मिलेगा तब वो जीतेंगे। इसीलिए ये सीट बहुत फंसी हुई सीट होती है।
देखो वो भी हमारे लिए महंत है, बड़े हैं, हम इसमें भी उनकी तरफ भी नहीं जाना था।
पिछली बार आठ,
प्रतापपुरी जी भी बड़े महंत है मठ के, तो हम उनको भी अपनी ज़बान से बुरा नहीं बोल सकते। हमारे लिए वो भी बड़े, ये भी बड़े, लेकिन हमारी जो भावना है वो कांग्रेस के साथ में है।
ठीक बात है, तो कहानी यही है जो आपको बताया, इसीलिए ये सीट बहुत फंसी हुई मानी जाती है। पिछली बार आठ सौ बहत्तर वोटों से फैसला हुआ था, इस बार भी जो फैसला होगा वो हज़ार पाँच सौ, दो हज़ार, तीन हज़ार के अल्ले पल्ले ही फैसला होगा। बाकी हम और यहाँ लोगों से बातचीत करेंगे। आपको ये पूरी बातचीत कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया। मेरा नाम है अभिनव पांडे, मेरे साथ कैमरे के पीछे मेरे साथी Karamjeet हैं।